Hello friends, welcome back to Chill medicos. तो यार आज मैं आपको पढ़ाऊंगा Dietary Fibers के बारे में, ठीक है। Dietary fibers पढ़ेंगे आज अपन। और Dietary fibers पढ़ा रहा हूँ मैं आपको। इससे पहले मैंने आपको क्या पढ़ाया था, रोल ऑफ nutrition, मतलब कि nutrition का क्या रोल रहता है, ठीक है। तो उसमें मैंने आपको कार्बोहाइड्रेट्स पढ़ाया था, ठीक है। उसके बाद सेकंड nutrition है अपना Dietary fibers, ठीक है। Dietary fibers के बारे में पढ़ाता हूँ आज मैं आपको। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो ना यार, सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको सब मैं पूरा कंसेप्ट से पढ़ा रहा हूँ, पूरी biochemistry पढ़ाऊँगा आपको, और आपको अपने notes भी प्रोवाइड करवाऊँगा मैं, ठीक है, जिनसे कि आपको University एग्जाम में ना रिवाइज़ करके जाने में ना कोई दिक्कत ना आए। क्योंकि यार University टाइम पे ना यार टाइम जो मिलता है ना हर एक पेपर के बीच में, वो सिर्फ एक दिन का या दो दिन का मिलता है। इसमें आप पूरी बुक तो नहीं पढ़ सकते, बट नोट रिवाइज करके जा सकते हो, ठीक है। तो यार स्टार्ट करते हैं अपन अपना Dietary fibers को, ठीक है। इनडाइजेस्टेबल कार्बोहाइड्रेट, मतलब वो कार्बोहाइड्रेट जो कि अपन डाइजेस्ट नहीं कर पा रहे, ठीक है। Presence in food called dietary fibers, उनको अपन क्या बोलते हैं, Dietary fibers, ठीक है। या अनडाइजेस्टिव, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स बोल सकते हैं इनको, ठीक है, या फिर इसको अनअवेलेबल कार्बोहाइड्रेट्स भी बोल सकते हैं, ठीक है। जिनके एग्जाम्पल में क्या क्या आता है, सेल्यूलोज, ठीक है, पैक्टिन, गम एंड म्यूसिलेज, ठीक है। ये आप याद कर लेना, अगर Dietary fibers आता है तो आपको इनके लिखने पड़ेंगे क्या क्या होते हैं Dietary fibers, ठीक है। Dietary fibers not digest by the human G I G I T, मतलब कि जो ह्यूमन का जी I T होता है ना, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, उसमें इसका क्या डाइजेशन नहीं हो पाता, क्योंकि हाँ सेल्यूलोज एंजाइम नहीं होता है, ठीक है, जिनकी वजह से क्या बीटा लिंकेज ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स नहीं टूट पाती है, ठीक है। और देखते हैं plant food only source of the dietary fibers, जो प्लांट से फूड मिलता है वही अकेला सोर्स होता है अपना Dietary fibers का, ठीक है। जिसमें क्या क्या आ सकता है, अपनी वेजिटेबल्स आ सकती हैं, ठीक है, फ्रूट्स आ सकते हैं एंड ग्रेन्स आ सकते हैं, ठीक है। वेजिटेबल आप जानती हो, फ्रूट्स आप जानती हो, ग्रेन्स जानती हो, अनाज वगैरह कोई भी अपन लेते हैं उन वजह से, ठीक है। अब बात करते हैं अपन इंपॉर्टेंस ऑफ फाइबर्स। जो फाइबर्स अपन ले रहे हैं ना यार, इनका क्या इंपॉर्टेंस है, ठीक है। फालतू की नहीं है यार, अगर ये डाइजेस्ट नहीं हो रहे हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। पहला इनका फंक्शन क्या होता है, इंपॉर्टेंट रोल, ठीक है। वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होती है इनके पास। वाटर होल्डिंग कैपेसिटी होने की वजह से क्या करते हैं यार, ये वाटर ले लेंगे और वाटर होके मतलब कि इतना सॉइल हो जाते हैं फाइबर्स, सॉइल हो गए, ठीक है, मोटे हो गए। अभी पानी आ गया तो इस वजह से इनका अपीयरेंस थोड़ा स्पॉन्जी हो सकता है, मतलब ठीक है, समझ रहे हो। ऐसे आप अगर उसको अगर दबाते हो ना तो स्पॉन्जी साइड, जो स्पंज होता है ना कहीं कहीं लगा रहता है चेयर वगैरह में, उनको अपन दबाते हैं तो वो प्रेस हो जाते हैं, ठीक, ऐसा अपीयरेंस हो जाता है। इस वजह से क्या होता है यार इनके पास, इस वजह से वाटर होल्डिंग वजह से इनकी विस्कोसिटी रहती है वो इंक्रीज़ कर जाती है।
विस्कोसिटी मैंने आपको पढ़ा रखी है यार पहले, ठीक है, पिछले लेक्चर्स में, फिर से बता सकता हूँ मैं आपको। विस्कोसिटी मतलब क्या होता है, जो फ्लो होने का मूवमेंट रहता है ना, कैपेसिटी होती है, ठीक है, वो कम हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाती है, जो विस्कोसिटी रहती है ना वो पूरी की पूरी इंक्रीज हो जाती है इस वजह से। और viscosity, increase viscosity, increase gastric empty time, जो गैस्ट्रिक रहता है ना अपना, उसमें से जो अपना निकलने वाला रहता है डाइजेस्टिव फूड ना, उसको जो एम्प्टी होने वाला रहता है ना, उसका टाइम बढ़ जाता है। अगर मान चलो विस्कोसिटी बढ़ गई तो जो फ्लो करने की जो पावर थी, ठीक है, तो वो उसकी कम हो गई, ठीक है, डाइजेस्टिव फूड की। तो क्या होगा, जो अपना एम्प्टी होने वाला था ना स्टोमक, वो मान चलो दस मिनट में हो रहा था, जस्ट इमेजिन, ठीक है, दस मिनट में नहीं होता है, इसके लिए कम से कम चार पाँच घंटे लगते हैं, ठीक है। तो ऐसे मान चलो मान चलो दस मिनट लग रहे थे अपने, ठीक है, तो लेकिन इनमें Dietary Fibers होने की वजह से इनका जो एम्प्टी टाइम था ना, वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे इंक्रीज हो जाएगा। तो अब वो पंद्रह मिनट में अपना गैस्ट्रिक एम्प्टी होएगा, ठीक है। इसका एक फ़ायदा भी रहता है यार, जो Dietary Fibers रहते हैं ना, ये रिकमेंड करते हैं अपन उन बंदों के लिए जिनको ओबेसिटी हो रखी है, ठीक है। क्या होता है, Dietary Fibers लेने की वजह से ना आपको ऐसा लगेगा कि आपका पेट भरा है, आपको भूख नहीं लग रही है, ठीक है, बट आपके लिए एनर्जी प्रोवाइड नहीं कर रहा है Dietary Fibers, ठीक है, लेकिन आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि आपको भूख नहीं लगी है, ठीक है, बट आपको एनर्जी नहीं मिल रही, तो वहाँ पे आपको भूख भी नहीं लगेगी, एनर्जी भी नहीं मिलेगी, इस वजह से ना आपका वेट इंक्रीज होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं फिजियोलॉजिकल इफ़ेक्ट्स। इसके कुछ फिजियोलॉजिकल इफ़ेक्ट्स होते हैं ना यार, ठीक है। Exert influence along the whole GIT from ingestion to excretion. अगर अपन इसको लेते हैं ना यार, इंजेशन से लेकर एक्सक्रीशन तक, ये अपने जीआईटी को ना इन्फ्लुएंस करता है। कैसे करता है, पहले देखेंगे अपन साइट और उसके साथ देखेंगे उसकी एक्टिविटी, ठीक है। तो यार आप पहले देखो, अगर अपन माउथ से अपन इसको इंजेस्ट करते हैं, ठीक है, लेते हैं Dietary Fibers को, तो जैसे ही माउथ में जाएगा ना यार, वहाँ पे क्या करेगा, वो स्टिमुलेट करवा देगा अपना सलाइवा का सीक्रेशन, ठीक है। सेकंड, जब स्टोमक में जाता है तो डिले कर देता है गैस्ट्रिक एम्प्टी को, ठीक है। स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंच जाता है तो क्या कर देता है, डिले एब्जॉर्प्शन करवा देता है, ठीक है। लार्ज इंटेस्टाइन में जाके क्या करेगा, ट्रैप कर लेगा वाटर को एंड बाइंड कर जाएगा कैटाइंस के साथ, ठीक है। और देखते हैं स्टूल से क्या होता है, स्टूल में क्या होता है, स्टूल सॉफ्ट हो जाता है, ठीक है, एनलार्ज होता है, इसका अमाउंट बल्कि हो जाता है, ठीक है। प्रिवेंट्स स्टेनिंग, स्टेनिंग को प्रिवेंट्स करता है, ठीक है। ये होगा इसके फिजियोलॉजिकल इफेक्ट्स। और देखते हैं यार, जो थर्ड है यार अपना इसका इंपॉर्टेंस, वो है इसका क्या, हाइपोग्लाइसेमिक। हाइपो मतलब कम, ग्लाइसेमिक मतलब क्या, ग्लूकोज इन ब्लड, ठीक है, या फिर ब्लड शुगर, ठीक है। ये क्या करता है, ब्लड शुगर को रिड्यूस कर देता है और कोलेस्ट्रॉल के लेवल को भी रिड्यूस करवा देता है, ठीक है। कैसे करवाता है, अभी अभी पता चला यार, ठीक है। जो फेनुग्रीक सीड्स होते हैं ना यार, इनके अंदर क्या होता है, गम, ठीक है। गम क्या अपना Dietary fiber है, फाइबर है, जिसमें कि अपना फोर्टी परसेंट गम होता है, ठीक है। फेनुग्रीक सीड्स में फोर्टी परसेंट गम होता है। अगर अपन सीड्स को खाते हैं ना यार, तो इसकी वजह से क्या होगा, रिड्यूस हो जाएगा अपनी बॉडी में किसका लेवल, ब्लड ग्लूकोज का, ठीक है, और कोलेस्ट्रॉल लेवल। इस वजह से अपना हाइपोग्लाइसेमिक इफेक्ट भी शो करता है, ठीक है।
फोर्थ देखते हैं यार अपन absorption of organic molecule. Organic molecule क्या होते हैं यार अपने, जैसे बाइल एसिड हो गया, ठीक है, न्यूट्रल स्ट्रोल्स हो गए, ठीक है, कार्सिनोजेंस हो गए अपने, ठीक है। और देखते हैं कुछ टॉक्सिक कंपाउंड्स होते हैं। तो ये क्या करता है यार, ये बाइंड कर लेता है, ठीक है, एब्जॉर्ब कर लेता है। Dietary fibres एब्जॉर्ब इट, ठीक है, एब्जॉर्ब कर लेता है ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को। आपको पता है कि Dietary fiber का डाइजेशन तो होना नहीं है, तो डायरेक्ट क्या करेगा, एक्सक्रीट। खुद तो एक्सक्रीट होगा, साथ में इन ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल को भी क्या एक्सक्रीट करवा देगा, ठीक है, फैसिलिटेट्स करवा देता है इनका एक्सक्रीशन को, ठीक है। ये होगा इसका एब्जॉर्प्शन ऑफ ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स का, ठीक है, इंपॉर्टेंस। और देखते हैं इंक्रीज स्टूल बल्क, जो स्टूल निकलता है ना उसका बल्क बढ़ा देता है। कैसे, अपने को पता है जो फाइबर्स होते हैं वो क्या करते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं वाटर को, ठीक है। इस वजह से क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है बल्क स्टूल का। इस वजह से अपने को क्या प्रॉफिट होता है, एक तो ना अपने पास ना जो अपना मान चलो कॉन्स्टिपेशन होने वाला था, तो कॉन्स्टिपेशन वहाँ पे कॉन्स्टिपेशन जो टेंडेंसी थी वो क्या होगी, डिक्रीज हो जाएगी। कैसे डिक्रीज हो जाएगी? और कॉन्स्टिपेशन में क्या होता है, जो स्टूल होता है ना उसमें वाटर नहीं होता है, क्योंकि जो वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है मेनली वो अपना होता है कहाँ, कोलोन में होता है। बट ये कर, करता है अपना Dietary fibers वाटर एब्जॉर्ब कर लेता है, तो ड्राइनेस नहीं होने देती स्टूल की। तो इस वजह से ना कॉन्स्टिपेशन की कंडीशन डेवलप नहीं हो पाती। हम्म, इस वजह से ना आराम से फैसिलिटेट हो जाता है अपना बाउल मूवमेंट्स, ठीक है, बाउल मूवमेंट्स इंक्रीज कर देता है और जो स्टूल रहता है वो आराम से फैसिलिटेट होके एक्सक्रीट हो पाता है। और देखते हैं हाइपोकोलेस्ट्रेमिक इफेक्ट ऑफ फाइबर्स, ठीक है। हाइपोकोलेस्ट्रेमिक मतलब कि कम करवा रहा है कोलेस्ट्रॉल ब्लड में, ठीक है। Fibre has cholesterol lowering effect, मतलब कि कोलेस्ट्रॉल को कम करवाने की दम रखता है यार अपना Dietary fiber. तो आप इसको कमज़ोर ना समझें, ठीक है। अगर आप Dietary fibers नहीं लेते तो लेने लगो यार, आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएंगी, ठीक है। फाइबर्स क्या करता है, बाइंड कर जाता है बाइल एसिड एंड कोलेस्ट्रॉल के साथ। फिर क्या करेगा, इंक्रीज कर देगा फीकल एक्सक्रीशन। इस वजह से प्लाज्मा में और टिश्यू में कोलेस्ट्रॉल का लेवल डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। इस प्रकार ही क्या कर देता है अपना कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग एजेंट होता है। अब बात करते हैं अपन इनकी सिग्निफिकेंस की यार, ठीक है। जो अपन Dietary fibers ले रहे थे इनका सिग्निफिकेंस देखेंगे अपन मेडिसिन में। तो इनके क्या होता है यार कि अपन हाई diet लेते हैं, ठीक है, फाइबर्स की, तो वो एसोसिएट करता है किसके साथ, कि बहुत सारी डिसीज़ जो होने वाली थी ना उनको रिड्यूस कर देता है। जैसे कि कोरोनरी हार्ट डिसीज़, जैसे अपन C H O B C H D भी बोलते हैं, ठीक है, coronary heart disease C H D. इसमें क्या होता है कोरोनरी हार्ट डिसीज़ में जो अपनी आर्टरीज होती हैं ना उनकी ल्यूमेन में ना कोलेस्ट्रॉल रहता है वो डिपोजिट कर देता है। इस वजह से ना वहाँ पे जो ब्लड का फ्लो होता है वो अल्टर हो जाता है और अपने को सी एच डी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो यार जो फाइबर्स होते हैं वो अपना क्या दिखाते हैं, हाइपोकोलेस्ट्रीमिया का इफेक्ट दिखाते हैं, मतलब कोलेस्ट्रॉल कम करते हैं, एक्सक्रीट करवा देते हैं। तो इस वजह से कोरोनरी जो आर्टरीज होंगी उनमें डिपोजिट नहीं हो पाएगा कोलेस्ट्रॉल और अपने को कोरोनरी हार्ट डिसीज होने के यहाँ पे चांसेस डिक्रीज हो जाएंगे। कोलन कैंसर, ठीक है, इससे भी प्रिवेंट करवाएगा। डायबिटीज़ पता है आपको हाइपोग्लाइसेमिक इफेक्ट शो करता है Dietary fibers, तो यहाँ पे डायबिटीज़ होने के चांसेस भी कम हो जाएंगे, ठीक है।
और देखते हैं डायवर्टिक्यूलोसिस। डायवर्टिक्यूलोसिस में क्या होता है यार, मैं आपको बता देता हूँ। ऐसे मान के चलो ये अपना कॉलन था, ठीक है, ये अपना कोलोन है सिंपल। अब क्या होता है इसमें डायवर्टिकुलम डेवलप्ड हो जाते हैं। ऐसे मान चलो ऐसे जो एक्स्ट्रा निकल रहा है ना, ये अपने डायवर्टिकुलम, तो यार ऐसे निकल आते हैं, ठीक है, इसी से अपने को प्रिवेंट करवाता है, ठीक है। और देखते हैं हीमरॉइड्स। हीमरॉइड्स तो आप सब जानते होंगे, पाइल्स होता है यार, दो टाइप्स के होते हैं, एक्सटर्नल एंड इंटरनल। anatomy में पढ़ोगे आप इसको, इंपॉर्टेंट टॉपिक, ठीक है। और देखते हैं अपन, अब देखो इसके कुछ सिग्निफिकेंस है, तो इसके यार कुछ एडवर्स इफेक्ट भी होंगे Dietary Fibers के। इसके एडवर्स इफेक्ट क्या होते हैं यार, fibres bind with some minerals. क्या होता है, फाइबर्स बाइंड कर लेते हैं कुछ मिनरल्स के साथ, ठीक है, जो मिनरल एलिमेंट होते हैं, और क्या करते हैं, उनकी जो एब्जॉर्प्शन होने वाला था मिनरल्स का, उसको नहीं प्रिवेंट कर लेते हैं। बोलते हैं भाई तू कहाँ जा रहा है, मेरे साथ रहे ना, मैं तेरे को एब्जॉर्ब कर रहा हूँ तो, ठीक है। तो उसको वो जाने नहीं देते, एब्जॉर्ब नहीं होने देते। इस वजह से क्या होगा, अब क्या बोलेगा Dietary fiber, बोलेगा मिनरल से मैंने तेरे को एब्जॉर्ब तो कर लिया, अब तू ना मेरे साथ बाहर चल, ठीक है, इस ह्यूमन बॉडी में ना तेरा कोई काम नहीं है, ठीक है, तू मेरे साथ चल। तो वो उसको लेके ना बाहर आ जाता है, ठीक है, स्टूल के साथ एक्सक्रीट आउट कर देता है। इस वजह से ना क्या हो जाता है, डिफिशियंसी हो जाती है अपने को मिनरल एलिमेंट्स की, ठीक है। तो यार ये था इसका एडवर्स इफेक्ट, इसको आप एक बार अच्छा नोट से पढ़ लेना, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। और बाकी notes वगैरह मेरे telegram channel से ले लेना अगर आप तक आपने नहीं लिए हैं तो। और बाकी यार अच्छे से मेहनत करो, जी तोड़ मेहनत करो, पेपर को फाड़ के आना है अपने को, अपने को गोल्ड मेडल लेना, सीधी बात जी है, ठीक है। अपन ले सकते हैं यार, कभी भी ना अपने आप को ना कम मत समझा करो किसी से, ठीक है। सभी के पास दिमाग होता है, बट क्या रहता है कि सब अपने अपने ब्रेन का ना यूज़ अपने अपने हिसाब से करते हैं। आप इसको जितना एक्सप्लोर करोगे ना ब्रेन को ना, वो उतना एक्सप्लोर होने के लिए तैयार है। तो आप अपने ब्रेन, ब्रेन को ना एक्सप्लोर करना स्टार्ट कर दीजिए, पढ़िए दम से, ठीक है। एक बार पढ़ने में नहीं आएगा, एक बार वीडियो देखिए, notes पढ़िए, अगर भूल जाते हो ना फिर से notes पढ़िए, फिर से वीडियो देखिए, और कंसेप्ट बनेंगे। University एग्जाम तक ऐसा हो जाएगा ना कि अगर मान के चलो यार एग्जाम्स पहले आपकी तबीयत ख़राब हो जाती तो आप क्या करोगे, एग्ज़ाम ख़राब करके आओगे नहीं ना। तो उसकी तैयारी अपने को पहले से करके चलनी है। मतलब कि यार एग्ज़ाम से अगर ना 15 दिन पहले भी अगर आपकी तबीयत ख़राब होती है, 10 दिन 5 दिन पहले भी होती है ना, तो भी आपका पेपर वैसा ही जाए जैसा आपका जाने वाला था। तो इसलिए यार मेहनत करना स्टार्ट करो, ठीक है, खूब मेहनत करो दम से। Thank you for watching and keep learning.